banka जिले में लॉकडाउन शुरू होते ही पुलिस ने इसे पालन कराने के लिए अपना सख्त रुख अख्तियार कर लिया है। जिले में विभिन्न जगहों पर पुलिस ने खुली दुकानों को बंद कराया तो बाइक सवारों पर भी सख्ती दिखाई। बाइक सवारों के हेलमेट, फेस मास्क एवं अन्य कागजातों की जांच की गई, साथ ही उनसे जुर्माना वसूलते हुए घर से नहीं निकलने की चेतावनी भी दी। amarpur शहर में थानाध्यक्ष कुमार सन्नी, सीओ सुनील कुमार शाह सहित अन्य पुलिस कर्मियों ने क्षेत्र में घूम घूमकर लोगों को लॉकडाउन का पालन करने का निर्देश दिया। banka के amarpur प्रखंड में गुरुवार के दिन नए बीडीओ राकेश कुमार ने बीडीओ सरस्वती कुमारी से पदभार ग्रहण किया। पदभार ग्रहण करने के बाद नए बीडीओ ने बताया कि बिहार सरकार के द्वारा चलाई जा रही सभी योजनाओं को पूरी ईमानदारी के साथ क्रियान्वित किया जाएगा। आवास योजनाओं, जल नल योजना समेत अन्य योजनाओं में तीव्र गति से कार्य किया जाएगा। मौके पर भदरिया पंचायत के मुखिया पति राजेश कुमार भगत ने बताया कि पूर्व बीडीओ सरस्वती कुमारी के द्वारा किए गए कार्य को हम प्रतिनिधिगण कभी नहीं भुला पाएंगे। हालांकि सरकारी महकमों में तबादलों का दौर चलता रहता है, लेकिन जिस तरह बीडीओ सरस्वती कुमारी अपने मृदुल स्वभाव से प्रखंड की जनता का दिल जीत लिया, इसे amarpur की जनता कभी नहीं भूलेगी। इस अवसर पर शिक्षक अजय कुमार, वेदानंद हरिजन, मोहम्मद शौकत समेत कार्यालय कर्मी उपस्थित थे। गुरुवार को खेसर और Fullidumer सीमा स्थित कुसमानासी में banka वाहन चेकिंग उड़नदस्ता टीम द्वारा चेकिंग की गई। चेकिंग के दौरान बाइक चालकों से हेलमेट, लाइसेंस समेत अन्य कागजातों की जांच की गई। कागजातों के अभाव में करीब दो हजार रुपये की राशि बतौर जुर्माना भी वसूली गई। जांच टीम में एसआई देवेंद्र प्रसाद यादव, मुकेश्वर तिवारी, संजय कुमार चौहान, रामनाथ सिंह, प्रभु नारायण आदि शामिल थे। सूबे में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के नए मामलों के बीच राज्य सरकार ने फिर से एक बार बिहार में लॉकडाउन लगा दिया है और इसको लेकर Barahat प्रखंड के सीओ शरत मंडल गुरुवार को panjwara स्थित झारखंड बॉर्डर चेक पोस्ट पहुंचकर वहां का जायजा लिया और panjwara थानाध्यक्ष को बॉर्डर पर निगरानी तेज करने को लेकर जरूरी दिशा निर्देश दिए। गुरुवार को भागलपुर हसडिया सड़क मार्ग पर Rajoun स्थित नरीपा मोड़ के समीप Rajoun पंचायत अंतर्गत मिर्जापुर निवासी चंद्रशेखर पंझा की अहले सुबह सड़क किनारे खून से लथपथ मृत अवस्था में बॉडी पाई गई। इस घटना को फिल्मी अंदाज में साक्ष्य मिटाने के मकसद से हत्यारे ने इसे सड़क दुर्घटना का रूप देने की कोशिश की थी, जिसका उद्भेदन Rajoun पुलिस ने दस घंटे बाद कर दिया। जानकारी के मुताबिक मिर्जापुर गांव निवासी चंद्रशेखर पंझा रोहतास में पुलिस बल में कार्यरत था। कुछ दिन पूर्व में तबादला आरा में हुआ था। इसी को लेकर मृतक अपने परिवार को उक्त गांव में पहुंचाकर आरा में ड्यूटी देने के लिए घर से निकलकर भागलपुर के रास्ते बाइक से जा रहा था। इस घटना को लेकर दस घंटे पूर्व तक सड़क दुर्घटना से मौत होने की खबर मिली थी, जो प्रखंड में आग की तरह फैल गई थी। इसके बाद पुलिस जवान चंद्रशेखर पंजा की सड़क दुर्घटना में मौत से संबंधित सबको बरामद कर पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सड़क दुर्घटना से मौत नहीं, प्रहार से संबंधित पुष्टि किए जाने को लेकर पुलिस ने Rajoun नवटोलिया निवासी भैरव यादव के पुत्र रितेश यादव और उसकी भाभी सविता देवी को थाने लाकर पूछताछ के क्रम में रितेश यादव ने बाइक का पंक्चर बनाने के क्रम में पैसा लेन देन के क्रम में टायर लीवर रॉड से प्रहार कर हत्या करने के बाद पुलिस के समक्ष बयान में स्वीकार कर ली। उक्त व्यक्ति की सड़क दुर्घटना में मौत नहीं बल्कि हत्या की गई। इसकी सूचना मिलते ही करीब पाँच बजे एसडीपीओ दिनेश चंद्र श्रीवास्तव घटनास्थल पर पहुंचकर जायजा लिया। जायजा लेने के क्रम में पुलिस इंस्पेक्टर राजेश कुमार एवं थाना अध्यक्ष नीरज तिवारी ने एसडीपीओ को घटनास्थल की पूर्ण जानकारी दी।
पापा जब यहाँ से पौने पाँच बजे निकले थे तो एक घंटा से ऊपर हो गया, सात बजे ट्रेन था, बोले थे एक घंटा पहले स्टेशन जाना है, तो बहुत लेट हो गया, हम लोग भी चिंता में थे, तब तक यहीं से फ़ोन चला गया। तो जब फ़ोन किसी और से गया तो बोला गया कि ऐसे एक्सीडेंट हो गया है, लेकिन उस समय ये कंफर्म नहीं बताया गया था कि डेथ हुआ है। तो वही न्यूज़ फिर हम घर में मम्मी को बताए और वहाँ से हम निकल गए।
banka थाना क्षेत्र के राजपुर गांव में उत्पाद विभाग के अवर निरीक्षक प्रमोद कुमार ने 24 बोतल विदेशी शराब के साथ बुलेट बाइक एवं दो तस्करों को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार युवक Bounsi थाना क्षेत्र के लक्ष्मीपुर गांव निवासी दिलीप कुमार मिश्रा एवं ज्ञानेश ऋषि बताया गया। मामले को लेकर अवर निरीक्षक ने बताया कि दो शराब तस्कर राजपुर गांव में शराब की डिलीवरी करने वाले थे। सूचना मिलते ही राजपुर गांव जाने वाले रास्ते में वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान एक बुलेट को रोककर तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान एयर बैग में रखे 24 बोतल रॉयल स्टेग की विदेशी शराब बरामद की गई। मौके पर दोनों तस्करों को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार युवकों को उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए कार्रवाई की जा रही है। banka के चानन में पोखर में डूबने से सात वर्षीय बालक की मौत हो गई। घटना आनंदपुर ओपी अंतर्गत असौड़ा पंचायत के बरमसिया गांव की है, जहां बुधवार की सुबह सात वर्षीय बच्चे की पोखर में डूबने से मौत हो गई। मृतक गांव के छक्कू दास का सात वर्षीय पुत्र राजीव कुमार बताया गया। वह गांव के बगल में बच्चों के साथ पोखर के पास खेल रहा था, जिसमें दौड़ने के क्रम में राजीव कुमार का पैर फिसल गया और वह गहरे पानी में जा डूबा। खेल रहे साथी बच्चे पानी में डूबने के बाद हल्ला करने लगे, जिससे ग्रामीणों के साथ साथ परिजन लोग घटनास्थल पर पहुंचे और पानी में डूबे हुए बालक को बाहर निकालकर उसके पिता और माता ने रेफरल अस्पताल katoriya में इलाज के लिए लाया, जहां चिकित्सक दीपक कुमार भगत ने उसे मृत घोषित कर दिया। इस घटना को लेकर गांव में मातम पसरा हुआ है। वहीं ग्रामीण अपने बच्चे को पोखर की ओर से जाने से रोक रहे हैं। सात वर्ष के बालक की मौत पर उसके परिजनों का रो रोकर बुरा हाल हो गया है।